नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि मैं डेली आपको टॉप 15 क्वेश्चंस करा रहा हूँ, तो चलिए आज के टॉप 15 क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं बता दूँ कि अगर आप मेरे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियोज़ की जानकारी मिल सके। और साथ ही मैं बता दूँ, इस चैनल के माध्यम से जितने भी सारे सरकारी जॉब्स के नोटिफिकेशंस आते हैं उसकी भी जानकारी दी जाती है, तो रेगुलर अपडेट रहने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। और डेली का टॉप 15 क्वेश्चन सुबह के वक्त देखना ना भूलें। तो चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि एमजीओ यानी मैग्नीशियम ऑक्साइड का विलयन होता है, यानी इसका टेस्ट किस प्रकार का होता है? तो इसका टेस्ट जो होता है वो आपका क्षारीय होता है, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। M G C L two यानी मैग्नीशियम क्लोराइड किस में पाया जाता है? तो M G C L two आपका जल में पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांसा बनाने के लिए क्या उपयोग किया जाता है? तो कांसा बनाने के लिए तीन चीज़ों का उपयोग हो सकता है। एक है तांबा, दूसरा है जस्ता और हमारा तीसरा है टीन, ठीक है। और इसके रासायनिक संकेत मैं बताता हूँ, तांबा को कॉपर बोला जाता है सी यू, जस्ता को जिंक बोला जाता है जेड एन, और टीन को कहा जाता है एस एन, ठीक है। तो इनका उपयोग किया जाता है क्या बनाने में? कांसा बनाने में। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है कि फेरस क्लोराइड का सूत्र क्या होता है? फेरस क्लोराइड, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका सूत्र क्या होता है। तो इसका सूत्र आपका होता है F E C L two, ठीक है। यहाँ हम लिखते हैं F E C L two, ठीक है। ये होता है फेरस क्लोराइड का सूत्र, ठीक है। फेरस को आयरन भी बोलते हैं, तो ये आयरन क्लोराइड भी हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो लोहे में जंग लगता है वो किस कारण से लगता है? तो ये आर्द्रता के कारण और हमारे वातावरण में ऑक्सीजन की उपस्थिति होती है, तो जब लोहा ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है तो जिसके कारण जंग लगता है। और इसका ये क्वेश्चन था कि लोहे में जो जंग लगता है उसका कलर कैसा होता है, यानी उसका रंग कैसा होता है, तो उसका कलर होता है लाल भूरा, लाल और भूरा, ठीक है। तो ज़्यादातर इसे हम लोग लाल भूरा से ही पहचानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तो हमारा क्वेश्चन है, अमलगम बनाने के लिए उपयोग धातु, यानी जब अमलगम बनाया जाता है तो इसके लिए एक महत्वपूर्ण धातु क्या है? तो इसके लिए पारा का उपयोग किया जाता है, पारा। और इसका रासायनिक संकेत क्या होता है? एच जी होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सामान्य ताप पर तरल अवस्था में पाई जाने वाली धातु, यानी तरल अवस्था यानी लगभग लिक्विड के रूप में, यानी पानी के रूप में रहने वाला वह धातु का नाम बताना है जो सामान्य ताप पर पाए जाते हैं, यानी रूम टेम्परेचर पर बोल सकते हैं या जीरो डिग्री सेल्सियस पर भी वो पानी के रूप में रहता है, तो वो धातु हमारा पारा है, ठीक है, पारा। इसे इंग्लिश में मरकरी कहते हैं और इसका रासायनिक संकेत मैंने बताया अभी कि इसका रासायनिक संकेत क्या होता है, एच जी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। शुद्ध सोना का माप क्या होता है? तो शुद्ध सोना का माप आपका होता है 24 कैरेट, यानी 24 कैरेट का होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। स्टील में कार्बन की मात्रा क्या होती है? तो स्टील में कार्बन की मात्रा होती है 0.1% से लेकर 2% के बीच, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 10 है, धातु की प्रकृति कैसे होती है, किस प्रकार की होती है धातु की प्रकृति? तो ये उदासीन होती है, उदासीन, उदासीन का मतलब न्यूट्रल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सबसे ज़्यादा आघात वधर्य किस की होती है? आघात वधर्य का मतलब होता है, मतलब आघात वधर्य एक गुण है जिससे किसी भी धातु को पीट करके सबसे पतला किया जा सकता है। तो वैसा कौन सा धातु है जिसे पीट कर सबसे ज़्यादा पतला किया जा, जा सकता है? तो वो है सोना, ठीक है, जिसे क्या कहते हैं अंग्रेजी में? गोल्ड कहते हैं, ठीक है। और सूचित किससे करते हैं? एयू से करते हैं, ठीक है।
तो सोना को सूचित किया जाता है एयू से। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तन्यता क्या है? तो तन्यता धातुओं का वैसा गुण होता है जिससे धातुओं को खींच करके लंबा किया जा सकता है और इसे तार के रूप में ढाला जा सकता है, ठीक है, जिसे हम घरों में यूज़ करते हैं। किसके रूप में उसे ढाला जा सकता है? तार के रूप में। तो सबसे ज़्यादा तन्यता किस धातु की होती है? तो सबसे ज़्यादा तन्यता सोना की होती है। तो इससे पहले वाले क्वेश्चन में मैंने बताया था कि सोना की आघात वधर्यता भी सबसे अधिक होती है और तन्यता भी, और इसे सूचित किससे करते हैं? एयू से। और अगर पूछा जाए कि सोना का परमाणु संख्या क्या होता है तो 79 होता है, ठीक है। और 80 किसका होता है? तो 80 होता है हमारा मरकरी का। मरकरी को सूचित करते हैं एच जी से और मरकरी को हिंदी से पारा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्टोरेज बैटरी में प्रयोग किया जाता है। तो बताना है कि स्टोरेज बैटरी में क्या प्रयोग किया जाता है। तो इसका सही उत्तर होगा लेड। लेड को हिंदी से क्या कहते हैं? सीसा कहते हैं, सीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। लोहे का शुद्धतम रूप है। तो लोहे का जो सबसे शुद्धतम रूप है उसे पिटवा लोहा कहा जाता है। ये देखिए यहाँ पर लिख रहे हैं पिटवा लोहा। तो आज के आखिरी क्वेश्चन में चलते हैं। तो आज का आखिरी क्वेश्चन है, प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक क्या है? प्राकृतिक गैस को अंग्रेजी में नेचुरल गैस कहते हैं और इसका मुख्य घटक है मीथेन। मीथेन इसे अंग्रेजी में M E T H A N E लिखा जाता है और इसका रासायनिक सूत्र होता है सी एच फोर। और इसका अगर परमाणु संरचना करें तो इसका परमाणु संरचना मैं बताता हूँ किस प्रकार का होता है। इसका परमाणु संरचना में एक कार्बन बीच में होता है और चूँकि कार्बन की संयोजकता चार होती है तो चारों तरफ एक एक हाइड्रोजन के परमाणु होते हैं। तो ये हमारा हो गया मीथेन, ठीक है। तो आज का टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन यहीं समाप्त होता है। साथ ही मैं बता दूं, अगर आप मेरे इस चैनल में नए हैं तो दोबारा से बोलना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस कर देंगे ताकि आने वाले जितने भी government jobs के नोटिफिकेशंस हैं वो आप पा सकें। साथ ही डेली सुबह जो ये टॉप फिफ्टीन क्वेश्चंस करा रहे हैं, जो पिछले साल पूछे गए क्वेश्चंस हैं, वो भी आपके लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस करना ना भूलें।
तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।